करोना वाइरस के खिलाब देश की लड़ाई में उत्तरप्रदेश पूरी मजबूती के साथ सेभागी बना है करोना वाइरस को पूरी तरह समाप्त करना है इस दिश्चे पबलिक अवेरनिस जहां महतुकून है सतरक्ता और साउधानी जहां महतुकून है वहें साथ यसाथ हम इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि इस दोरान किसी भी प्रकार से कोई भी कहें से किसी प्रकार की कोई सिकायत ना मिले प्रदेश सरकार इसके बाले में जहां पूरी सतरक्ता वरत रही है वही नागरिकों से भी हमारी अपील है कि हर एक अस्तर पर हम भी प्रयास करें कि सतरक्ता और साउधानी से ही हम करोना वाइरस को पूरी तरह प्रास्त कर सकते हैं इसके लिए प्रदेश के हिल्थ सिस्टम की स्टैंटनिंग की आउसिकता है और मुझे लगता है कि इसमें पहले से ही काफी कुछ हम लोगों ने भारत सरकार की मदद से किया है राज्य सरकार में अपने रिशोर्से से भी किया है करोना वाइरस जब तक था जब प्रारंब हुआ था तब प्रदेश में एक भी लैप्स नहीं थी आज प्रदेश के अंदर हम लोग आठ लैप्स सपलता पुर्वक संचालित कर रहे हैं हमारा प्रयास है कि प्रदेश के अंदर इसकी संख्या बढ़े प्रदेश के अंदर COVID-19 के लेबल 1, लेबल 2, लेबल 3 के हॉस्पिटल की एक स्रिंखला खड़ी हो आइसोलेशन वार्ड, वेंटिलेटर्स, PEP, N95 मास्क आधी की एक स्रिंखला प्रदेश के अंदर खड़ी हो इस द्रिष्टी से हम लोगों ने एक कारयोजना बनाई है और इसके लिए उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने COVID-Care Fund का निर्मान किया है उत्तर प्रदेश COVID-Care Fund उत्तर प्रदेश के अंदर हिल्थ सिस्टम की स्टेंथिनिंग के लिए हमारे पास 24 गौर्मेंट मेडिकल कॉलेज वरतमान में संचाली था हैं इस सभी मेडिकल कॉलेजेज में हम लैप्स की स्थापना कर सकेंगे टेस्टिंग लैप्स की स्थापना हो हर मंडलिय कारयले में हम लोग टेस्टिंग लैप्स की स्थापना कर सकें इस दिश से 75 जन्पद हैं हमारे 75 जन्पदों में अब तक हम लोगों ने L1 लेवल के COVID-Hospital स्थापित किये हैं L2 अस्तर के COVID-Hospital का निर्मान अभी हमारे हाँ प्रदेश के अंदर 24 मेडिकल कॉलिजेश में और कुछ मंडली हॉस्पिटल में हम लोग करने में सफल हुए हैं L3 लेवल के COVID-Hospital केवल 6 भी प्रदेश के अंदर स्थापित हो पाए हैं हमारा प्रयास है कि हर एक जन्पद में L1 और L2 लेवल के COVID-Hospital के स्थापना हो L3 लेवल के हॉस्पिटल हर एक मेडिकल कॉलेजेश में प्रारम हो सके और हम प्रदेश के अंदर ही PEP, N95 मास्क, वेंटिलेटर्स आदि के मैनिफेक्टरिंग की यूनिट को भी क्रिया सील करते हैं प्रदेश को एक बहतर इस्तिती दे सके इसके लिए मेरी अपील प्रदेश के सभी सुली जनों से होगे खासतोर पर अपने मानने विधायकों से विधान परिशत के मानने जो सबस्यगण हैं उनसे विभिन उद्यम से जड़ेवे उनके CSR Fund से मेरी अपील होगी वे उत्तर प्रदेश COVID Care Fund में अपना सयोग करें और सयोग करते दें अगर सभी मानने विधायकों अपनी विधायक निधी से एक करोड रुपे की राज़ी इस Fund के लिए उपलब्द करवा देते हैं अपना एक महा का वेतन इस Fund के लिए उपलब्द करवाते हैं तो हम एक अच्छा Fund क्रेट कर सकते हैं जिसके मात्यम से प्रदेश के अंदर हम लोग इन सेवाओं को और स्टेंटिंग करने में हमें मदद मिलेगी प्रदेश के अंदर लेबल वन, लेबल टो, लेबल थरी के हॉस्पिटल के निर्मान की एक सरिंखला हर जनपत में खड़ी हुपाईगी अधिक सेधिक लैप्स और टेस्टिंग लैप्स अस्ताबित होने से टेस्ट की फैसलिटी उत्तर प्रदेश के अंदर ही प्रदेश नाकरी को अप्लब्द कराने में हमें मतत्त मले की पीपी जो इस समय सबसे ज़्यादा जिसकी आउस्षिकता है N95 मास्क थ्री लियर मास्क इन सब को हम उप्लब्द करवा देंगे जैसे सेनिटाइजर की समस्या का समाधान हम लोगों ने प्रदेश के अंदर बिस्लरी के मात्यम से अलकोहल की आपूर्ती करके हर एक जनपद में उप्लब्द कराने की कारवाई की है ऐसे ही हम लोग इन सभी की आपूर्ती करने में भी इसके मात्यम से में सबलता प्राप्त हो सकेगी किसके लिए मेरी सभी सेपील होगी सभी मानने विधायकों से सभी मानने विधान परिशत के सबस्यों से सभी कंपनियों से उद्यम से और समाज के सुधी जनों से भी कि वह उत्तरप्रदेश ओविट केर फंड में सहयोग करें और उस सहयोग के माध्यम से हम इन सेवाओं के स्पेंधिनिंग करके करोना वाइरस के खलाब देश किस लड़ाई को और मजबूती से आगे वढ़ाने में और जीतने में सफलता प्राप्त कर सकेंगे मुझे यही अपिल पुरे प्रदेश स्वासियों से और अपने मने जन प्रतमितियों से करने देने बाद